Top 5 best bikes under 1.5 lakh on road price in India. नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आज इस video में मैं आपके साथ share करने वाला हूँ top 5 best bikes under 1.5 lakh on road price in India. तो अगर आप लोगों का बजट है आज यानी कि सितंबर 2024 में 1.5 लाख तक ऑन रोड प्राइस रेंज का, तो ऐसी कौन सी अच्छी बेस्ट बाइक्स है जो 1 लाख से लेकर 1.5 लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज में आ जाती है, वो आज आपके साथ इस video के अंदर मैं share करने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं एंड स्टार्ट करते हैं अपना video. तो नंबर 5 पर है TVS Raider 125। ये एक कम्यूटर बाइक है और इंडियन मार्केट में ये बाइक जब से लॉन्च हुई है तब से लेकर ये बाइक यंगस्टर्स की बेस्ट चॉइस रही है और लोगों को ये बाइक पसंद भी आ रही है क्योंकि ये बाइक दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है। इसकी फ्यूचरिस्टिक स्टाइलिंग और भी ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करती है। प्लस इसके अंदर आप लोगों को बहुत सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स के साथ साथ राइडिंग मोड्स भी मिल जाते हैं और उतना ही नहीं, इसके अंदर आप लोगों को एक अच्छा 125 सीसी का इंजन मिल जाता है जो अच्छी परफॉर्मेंस के साथ साथ अच्छा माइलेज भी देता है, जिसके वजह से यंगस्टर्स या फिर कॉलेज स्टूडेंट ये बाइक को पसंद कर रहे हैं। रेडर 125 में आप लोगों को 124.8 सीसी का air and oil cool engine मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 11.2 bhp का एंड 11.2 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर 5 गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 55 से लेकर 60 kmpl के बीच में। इंजन की रिफाइनमेंट अच्छी है और इंजन स्मूथ भी है और इंजन की परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छी है। उसके साथ साथ इसके गियर्स भी स्मूथली शिफ्ट होते हैं, जिससे जब आप ये बाइक चलाओगे तो आप लोगों को मज़ा आएगा। ये बाइक में आप लोगों को drum brake and disc brake दोनों का भी ऑप्शन मिल जाएगा। साथ में आपकी सेफ्टी के लिए SBT braking technology मिल जाएगी और ये बाइक का वेट है 123 kg का। राइडर एंड पिलियन के लिए ये बाइक कंफर्टेबल है और रेडर 125 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर मीन्स की थाने महाराष्ट्र में 1,17,000 से लेकर 1,30,000 के बीच में। इसके राइडिंग मोड्स के जरिए आप इसकी परफॉर्मेंस या फिर अच्छा माइलेज जो भी चाहिए वो चूज कर सकते हो और साथ में Bluetooth connectivity and TFT instrument cluster जैसे अच्छे फीचर्स आप लोगों को ये बाइक से मिल जाएंगे। ये बाइक की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी और बेटर होनी चाहिए थी मेरे हिसाब से, बट लेने के बाद मेंटेन करना ये बाइक को ईजी है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर 4 पर है हीरो एक्सट्रीम 125 R. ये एक कम्यूटर बाइक है और इंडियन मार्केट में जस्ट रिसेंटली लॉन्च हुई है और ये बाइक मैं उन लोगों को रिकमेंड करूंगा जिनको एक 125 सीसी की बाइक चाहिए, जिसका लुक अच्छा होना चाहिए, जिसके इंजन भी अच्छा होना चाहिए, जिसका माइलेज भी अच्छा होना चाहिए और जिसके अंदर सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स होने चाहिए, जो बाइक फ्रेश लॉन्च हुई होनी चाहिए। तो ये बाइक मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा। इसकी डिजाइनिंग एंड लुक बहुत ही यूनिक है, इसका स्पोर्टी लुक बहुत ही अच्छे इंप्रेशन भी क्रिएट करता है। इसके अंदर आप लोगों को ऑल न्यू 124.7 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 11.4 bhp का एंड 10.5 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और यह इंजन माइलेज डिलीवर करता है 55 से लेकर 60 kmpl के बीच में। इसका इंजन सेम है जो आप लोगों को ग्लैमर 125 में मिलता है, जो बहुत टाइम से इंडियन मार्केट के अंदर है, बट हीरो ने इसके अंदर बहुत ही अच्छे चेंजेस किए हैं, जिसके वजह से इसकी पावर एंड परफॉर्मेंस थोड़ी और बढ़ गई है, जिसके वजह से आप ये इंजन पर आराम से ट्रस्ट कर सकते हो। सिटिंग पोजीशन ये बाइक की अच्छी है, बट इसकी पिलियन की सीट हाइट थोड़ी सी ऊपर होने के वजह से मे बी लेडी पिलियन को थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर आईबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी या फिर एबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी दोनों भी मिल जाएगी, जिस हिसाब से आप लोग जो भी मॉडल चूज करोगे वैसे। ये बाइक का वेट है 136 के जिसका और ये बाइक का latest on road price range है मेरे यहाँ पर वन लाख एंड थर्टीन थाउजेंड से लेकर वन लाख एंड ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में। इसमें आप लोगों को बहुत सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स मिल जाते हैं, like fully digital instrument cluster, all LED, ABS, wider tyre जैसे अच्छे फीचर, जिससे आपकी सेफ्टी की एक्स्ट्रा श्योरिटी भी हो जाती है। ये बाइक की हैंडलिंग अच्छी है और न्यू इंजन का पावर बहुत ही अच्छा है, खास करके मिड रेंज के अंदर। डेली यूज़ करने के लिए ये बाइक बेस्ट चॉइस है, खास करके सिटी या फिर कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए। ये बाइक की सर्विसिंग भी सस्ती है और इसके स्पेयर पार्ट्स भी सस्ते आप लोगों को मिल जाएंगे, बट इसका फ्रंट ब्रेक थोड़ा सा वीक फील होता है। बाकी ये बाइक बेस्ट है वो आप लोगों को भी पता है। और अगर आप लोगों को इससे थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस वाली बाइक चाहिए तो आप लोग एक्सट्रीम 160R के लिए भी जा सकते हो। मैं यहाँ पर एक्सट्रीम 160R 4V का बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को नॉर्मल एक्सट्रीम 160 का बात कर रहा हूँ, जिसका लोअर मॉडल आप लोगों को 1.5 लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज के अंदर मिल जाएगा। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर 3 पर है बजाज पल्सर NS 125। ये एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है और जिनको स्पोर्ट्स बाइक्स पसंद है और जिनको अच्छी परफॉर्मेंस वाली बाइक चाहिए उनके लिए ये बाइक सबसे बेस्ट चॉइस है। कुछ टाइम पहले इसके अंदर कुछ कमियां थी, लाइक कि इसके अंदर मॉडर्न फीचर्स आप लोगों को नहीं मिलते थे, बट अभी बजाज ने ये सब चीज़ रिवर्स कर दिया है।
तो अभी ये आप लोगों को एक परफेक्ट स्पोर्ट्स बाइक के हिसाब से मिलेगी, जिसके अंदर आप लोगों को ऑल इन वन सारी चीज़ें मिल जाएगी। एन एस वन ट्वेंटी फाइव का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and twenty five thousand से लेकर one lakh and twenty six thousand के बीच में। इसके टॉप मॉडल में आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और टर्न बाय टर्न नेविगेशन जैसे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। एन एस वन ट्वेंटी फाइव में आप लोगों को वन ट्वेंटी फाइव सीसी का पावरफुल एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 11.8 bhp का and 11 newton metre torque generate करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 48 से लेकर 50 के एम पी एल के बीच में। इसके इंजन की performance best in the class है और सिटी ट्रैफिक में इसको हैंडल करना बहुत ही ईजी है, क्योंकि इसके राइडिंग डायनामिक्स सबसे बेस्ट है और इसकी हैंडलिंग भी सबसे बेस्ट है। ये बाइक में आप लोगों को फ्रंट में डिस्क एंड रियर में ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाएगा और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर सीबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। ये बाइक का वेट है 144 केजीज का और ये बाइक दिखने में तो बहुत अच्छी लगती ही है, बट इसकी बिल्ड क्वालिटी मेरे हिसाब से थोड़ी और बेटर होनी चाहिए थी। ये बाइक की सिटिंग पोजीशन काफ़ी कंफर्टेबल है राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए भी। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर दो पर है T V S Apache one sixty four V. ये एक स्ट्रीट बाइक है और ये बाइक मैं उन लोगों को रिकमेंड करूंगा जिनको एक 160 सीसी के बेस्ट इंजन वाली अच्छे फीचर्स वाली बाइक चाहिए, तो ये बाइक मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा। इसके अंदर आप लोगों को riding modes, fully digital instrument cluster और पावर पैक्ड इंजन मिल जाएगा, जो सिटी में चलाने के लिए तो बेस्ट चॉइस है ही, बट कभी कभार अगर आप लोगों को हाईवे पर भी जाना है तो आप लोगों को हेल्प करेगा। लाइक अपाची 164 वी में आप लोगों को 159.7 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 17.31 bhp का एंड 14.73 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेकर 46 के एम पी एल के बीच में। इसका इंजन रिफाइंड है और इंजन की पावर डिलीवरी भी बहुत ही अच्छी है। अपाची 164 वी का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and forty eight thousand से लेकर one lakh and seventy six thousand के बीच में। एक्चुअली इसके अंदर अभी के लिए आप लोगों को दो मॉडल्स मिल जाएंगे जो डेढ़ लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज के अंदर आते हैं। बाकी के कुछ मॉडल्स आप लोगों को थोड़े से कॉस्टली मिलेंगे, खास करके इसका टॉप मॉडल जिसके अंदर आप लोगों को riding modes, dual channel ABS जैसे अच्छे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। बट अगर आप लोगों को खास करके सिटी के अंदर ही चलाना है तो इसके लोअर मॉडल भी आप लोगों के लिए अच्छा चॉइस हो सकते हैं। इसका वेट है 146 के जिसका, और अगर आप लोगों का बजट इससे भी कम है तो आप लोग अपाची 162 वी के लिए भी जा सकते हो, जिसका लुक नॉर्मल है, जिसके अंदर आप लोगों को कम परफॉर्मेंस देने वाला 160 सीसी का इंजन मिल जाएगा, बट उसका माइलेज आप लोगों को काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो चलिए अभी फाइनली बात करते हैं नंबर एक के बाइक के बारे में। तो यानी गेसेस फॉर नंबर एक, तो नंबर एक पर है होंडा एस पी वन सिक्सटी।
ये एक कम्यूटर बाइक है और इंडियन मार्केट में ये जस्ट रिसेंटली कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुई है, बट होंडा की बाइक सबसे बेस्ट होती है, वैसे ही ये बाइक सबसे बेस्ट है, खास करके इसका इंजन जो सबसे स्मूथ है, सबसे अच्छा है और इंजन की परफॉर्मेंस भी कंट्रोलेबल है। साथ में इसके इंजन से आप लोगों को सबसे बेस्ट माइलेज भी मिल जाएगा, जिसके वजह से ये बाइक सबसे बेस्ट चॉइस बन जाती है। एस पी वन सिक्सटी में आप लोगों को one sixty two point seven one C C का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 13.27 bhp का एंड 14.58 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 48 से लेकर 52 kmpl के बीच में। यस, इसके न्यू इंजन का पावर थोड़ा सा कम हुआ है, बट जिसके वजह से माइलेज इसका बढ़ गया है और इसका वेट है 139 के जिसका। और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। एस पी वन सिक्सटी का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and forty two thousand से लेकर one lakh and forty eight thousand के बीच में। ये बाइक में आप लोगों को लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स बहुत सारे मिल जाएंगे और इसका लुक भी अच्छा है, बट ये बाइक दिखने में एस पी वन ट्वेंटी फाइव जैसी ही लगती है। और अगर आप लोगों का बजट कम है तो आप लोग एस पी वन ट्वेंटी फाइव के लिए भी जा सकते हो, जिसके अंदर आप लोगों को एक बेस्ट वन ट्वेंटी फाइव सीसी का इंजन मिल जाएगा जो बहुत ही अच्छा माइलेज डिलीवर करता है, लाइक 65 से लेकर 70 के एम पी एल के बीच में। और साथ में उसका प्राइस रेंज भी कम है, लाइक उसके सारे मॉडल्स आप लोगों को वन लाख एंड टेन थाउजेंड के अंदर मिल जाएंगे। So guys, that's it from my side. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को किसी भी बाइक से रिगार्डिंग कोई भी तरीके का डाउट रहेगा तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हो। Thank you so much guys for watching, bye bye and congratulation for your new bike.